नमस्कार स्वागत है आप सभी का मैं हूँ मुक्यस जानी मेरी चैनल पर आप सभी भाई बेनों का अर्दिक स्वागत करता हूँ सभी के लिए सुबकामना सुबेच्छा पगवन बोलेनाथ सभी की मौनों कामना पूरी करे बार बार असफलता का सामना करना पड़ता है आपका कोई भी काम पूरा नहीं होता है सभी काम आपके अधूरे रहते है मेनत करते है फिर भी आपको सफलता नहीं मिलती है कोई न कोई बादाय आपके जीवन में आती ही रहती है जितनी महिनत करते हैं आप उटने रूपिये नहीं मिलते हैं आपको तन नहीं मिलने की वज़ों से परिवार चलाने के लिए आपको करज करना पड़ता है छोटी बात बोल दूँ दोस्तों अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे भाग्या का साथ नहीं मिल रहा है दोस्तों आज जो उपाई बताता हूँ वो उपाई आप जितने दिन कर सकते हैं जितने मेने कर सकते हैं जितनी साल कर सकते हैं आप यह उपाई करें समय की कोई पावंधी नहीं हैं कभी भी कर सकते हैं एक बात का ख्याल रहे हैं यह उपाई करें तो बुधवार के दिन ही करें, कोई भी बुधवार के दिन, और सुरिय अस्त के बाद ना करें, सुरिय अस्त हो जाए बाद में, यह उपाई ना करें, जो भाइबेन चैनल पर पहली बार आये हैं, मेरा यह पहला वीडियो देख रहे हैं, वो भाइबेन से पर निवेदन करता हूं, इसी जहनकारी में आप रूची रखते हैं चेनल को सब्सक्राइब कर ले, पासवाली गोल नोटिफिकेशन बेल दबाए, ताकि मेरा आने वाले सभी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके, वीडियो अच्छा लगे, लाइक करे, डिसलाइक करे, कॉमेंट बॉक्स में, हर दिन की तरह अरज करता हूं आपको, कॉमेंट बॉक्स में, भगवान राम का नाम अवोस्य लिखे, जैस्री राम आप अवोस्य लिखेंगे दोस्तों, दोस्तों मैं क्यूं आपको इतना बार बार बोलता हूँ राम लिखने के लिए, राम सब्द में, प्रचन दूर जाए, अगर आप राम बोलते हैं, राम लिखते हैं, या राम पढ़ते हैं, प्रचन दूर जाए उसमें, आप राम बोलते हैं, और जो वाइब्रेशन प्यदा होते हैं दोस्तों वाइब्रेशन से ही आपके आजुबाजु की जो नकारात्मक सक्तिया है असुप्रभाव है गायब हो जाता है कुछ लोग नहीं मानते है इसी बातों में तो अलग बात है मगर राम राम सब्द में स्वेयम राम है इसी लिए मैं बोलता हूँ परिवार के सभी भाई बेनों को बोलता हूँ आप राम लिखे चैसरी राम लिखे एक जो ताकत है जो उर्जा है राम सब्द की राम मंत्र है राम का नाम राम मंत्र ही है मंत्रों का मंत्र की सक्ति पावर दोस्तों ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा मगर आप कुछ बहतर प्राप्त करना चाहते हैं राम अवस्य लिखे कॉमेंट बोक्स में ना लिखे कोई बात नहीं एक नोट ले ले नोट में राम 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 लिखते जाए यह प्रयोक करेंगे आप बुध्वार के दिन सुर्यात से पहले शनान करने की कोई जरूरत नहीं है दिप जगाने की जरूरत नहीं है मंत्र बोलने की कोई जरूरत नहीं है दोनों हाथ पेर के आप नाखुन काट ले ला आपके सर के सर में से तीन चार बाल यू नोच ले तीन चार बाल नोच लेना है तीन चार बाल सफ़ेद पेपर का छोटा टुकडा ले अब आपकी जो भी समस्या है वो समस्या एक छोटे पेपर में आप लिखे शोल्ट में लिखेंगे आपको धन की समस्या है और भाव है धन का तो आप लिखेंगे दरीद्रता या तो गरीबी मैंने मेरे पहले वीडियो में पूरा ने वीडियो में दरीद्रता संस्कुरुच सब्द है अभाव ग्रस्ता है हमारे जीवन में जो भी चीज का अभाव है वो चीज से हम दरीद्र है दरीद्र संस्कुरुच सब्द है दरीद्रता संस्कुरुच सब्द है हिंदी में अभाव ग्रस्ता बोलते हैं दरीद्रता गरीबी लिखें धन की समस्या है कर्ज बटर आजा रहा है पेपर में कर्ज लिखें रेड पेन ना ले लाल पेन ना ले बलेक या तो ब्लू पेन ले पेपर बीन अलाइन वाला ले बीमारी है आपके जीवर में अपकी तबिया ठीक नहीं रहती है अब बीमारी लिखें आपने जो तीन चार बार नोच के निकाले हैं वो और दोनों हाथ पेर के ना खुन पेपर में रख दे पूरी बना ले घर से बाहर अपके कंपाॉंड में फ्लेट में रहते हैं तो आपकी च्छत के उपर या तो आपकी बालकनी में इस पूरी को जला दे पूरी तरह से राख हो जानी चाहिए कोई छोटे बतन में छोटी कटोरी में इस पूरी को जला दे कैसे जलानी है वो आप देखें कपूर से जलाए रूई से जलाए किसी भी तरह से नाखुन और जो आपने आपकी समस्या लिखी है शोट में उसे जला देना है नाखुन आप बुध्वार के दिन ही काटेंगे और जो भी बुध्वार के दिन आप नाखुन काटेंगे तब यह प्रयोग आप पवस्या करेंगे थोड़े दिन प्रयोग करते रहें दोस्तों, थोड़े बुध्वर, यह प्रयोग आप चालू रखें, आप महसुस करें, देखें, क्या बढ़लावाते हैं आपके जीवन में, आप खुद महसुस करें माननो या ना माननो, यह प्रयोग मैंने मेरे कई फ्रेंड्श को दिये हैं, जो व्यापोरी भाई हैं मेरे उनको लोग डाउन के बाद, यह प्रयोग दिया था इस प्रयोग में सभी को रिजल्ट मिला है एक ने भी ऐसा नहीं बोला है कि मुझे रिजल्ट नहीं मिला है विश्वास रखें दोस्तों आस्था रखें गरीबी दरिदरता, कंगाली, बदकिस्मती, दुर्भग्य, अवश्य दूर हो जाएंगे वीडियो के अनुद तक आप सभी मेरे साथ बने रहे, सभी भाई बेनों को जन्यवाद, पुन्दे मापरम